तो स्वागते दोस्तों आज की इस नए वीडियो में मैं हूं निखिल और आज से हम लोग निया चेप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका नाम है लाइट रिफ्लेक्शन एंड रिफ्लेक्शन और इस वाले पार्ट में हम लोग जानेंगे इस चेप्टर का पूरा इंड इनर्जी होते हैं जैसे कि हीट इनर्जी होता है मेकनिकल इनर्जी है कानेटिक इनर्जी है इलेक्ट्रिक इनर्जी है उसी तरह से एक इनर्जी का फॉर्म होता है लाइट क्या है लाइट आखिर बनावा क्या चीज़ का होता है ठीक है तो लाइट बनावा होता है फोटों एक सबसे बड़ा फैक्ट जो हम लोग बच्पन से पढ़ते हैं light always travels इन्हें straight line ठीक है तो light जो है हमेशा एक straight line में चलता है जिसकी एक speed होती है जो की एक fixed speed होती है in vacuum ठीक है vacuum में अगर vacuum नहीं है तो इसकी speed vary करेगी लेकि अगर vacuum है तो इसकी speed बिल्कुल भी नहीं जिसकी speed हो जाती है 2,99,792 km per second मतलब इतना km तो इतना भलकी नंबर को याद रखने से अच्छा है इसको 3,00,000 बना देते हैं ठीक है 3,00,000 km average में calculation में असानी के लिए 3,00,000 km per second ठीक है और इसको ही अगर हम लोग मीटर पर सेकंड में कर देंगे तो 1000 और कर देंगे तो 3 पर एक दो तीन चार पाँच यह पांच जी वह और इसको किलोमेटर को मीटर बदल देंगे तो 1000 पर मैंटिक लिए हो जागा मीटर पर शेंड मीटर पर सेकंड तो क्युत ना 0 हो गया एक दो तीन चार पांच चैसा आट यही का पावर 8 मीटर पर सेकेंड इसका स्पीड हो जाता है ठीक है यहाँ पर गलत लिखावा है किलो मीटर पर सेकेंड 3 x 10 to power 8 मीटर पर सेकेंड के लिए यह डाटा हम लोग लेते हैं तो स्पीड of light in vacuum vacuum बोलना जरूरी है ध्यान रखना तो vacuum में कितना हो जादा 3.8 3 x 10 to power 8 मीटर पर सेकेंड इसका स्पीड हो जाता है अब समझते हैं कि light आखे उत्पन कहां से होती है इसका source क्या होता है तो light को आने के लिए कोई ने कोई एक luminous source होना चाहिए ठीक है जैसे कि sun हो जाए sun is a source of light ठीक है stars भी यह source of light है light bulb जो हमारे घर में होते है वो भी एक source of light है laser होते है वो भी source of light है ठीक है तो light जो है energy का form है ठीक है तो किसी ने किसी chemical energy से अगर वो इलेक्ट्रिक है chemical energy से इलेक्ट्रिक से इनर्जी बना इलेक्ट्रिक इनर्जी से बल्व के द्वारा वो लाइट इनर्जी फॉर्म को चेंज करके वो बनेगा जैसे कि sun में अगर आप तो nuclear energy change हो जाता है light and heat energy तो light energy हमें दिखाई देता है तो light के form पे हमें वो चीज़ दिखाई देती है तो यहां से आता है light ठीक है तो यह हो गया एक rough introduction अब ray and beam of light एक confusion हमें से आते रहता है तो उसको समझते है तो light जो है अगर किसी point से start होके एक single ray of light अगर निकल जाती है ठीक है एक single unidirectional होना चाहिए one dimension होना चाहिए कोई दूसरा dimension नहीं होना चाहिए अगर यह condition satisfy करता है तो उसको हम लोग ray of light कहेंगे always travel इने straight light ठीक है अब beam of light क्या हो गया अगर group of rays of light है ठीक है किसी point source है मालों कि यह sun हो गया ठीक है अब sun से तो बहुत सारे सारों तरफ से ray of light निकल रहेंगे ठीक है तो अगर single रहेगा तो वह ray of light है अगर group में वह चलेगा तो beam of light कहेंगे ठीक है beam of light converge भी हो सकता है diverge भी हो सकता है वह अलग-अलग condition पर depend करता है अगर वहाँ पर वैसा lens लगा देता है तो वह diverge भी हो जाएगा converge ही होगा तो यह चीज़ इसमें होते है ray of light आए कहा से ray of light माल नेते हैं sun का ray of light इस पर आए ठीक है इस पर ray of light जैसे इस पर पड़ेगी तो हो सकता है कि कुछ ray of light को यह observe कर ले लिकिन यह भी chance है कुछ ray of light को यह वापस से reflect कर देए यहां से surface से टक्रा के ray of light bounce कर जाए जहां से reflect हो जाए ठीक है अगर यह चीज़ र पहुंसती है, तो वो चीज हमें दिखाई देने लगीगी, मतलब कि कोई भी चीज हमें दिखाई देने के लिए एक source of light चाहिए, जो कि किसी object पर पढ़ना चाहिए, जिस object को हमें देखना है, उस object पर पढ़ना चाहिए, और उस से light reflect होनी चाहिए, ये condition अगर आती है, तो वो चीज हमें दिखाई देने लगीगी, ठीक है, इसलिए क्या कहा है, डार्क रूम है, उसमें कोई object है, वो चीज हमें दिखाई नहीं देती, क्यों नहीं दिखाई देती, क्योंकि वहाँ पर source of light नहीं है, ठीक है, रात के अंधिरे में आगर आप रूम बन कर लो और उसमें क रिफ्लेक्ट करेगा, जिसके कारण वो नहीं हमारे यहांकों तक पहुंचीज हमें दिखाई नहीं, इसलिए डार्क रूम में बिल्कुल डार्क हो जाता है, हमें कुछ भी दिखाई नहीं देता, तो यह पूरा फेनोमेना होता है कि कैसे हमें कोई चीज दिखता है, an object reflect light falls on it, कोई भी object है, वो light को reflect करेगा, हीट करेगा, उसका percentage अलग-अलग हो सकता है, कोई जादे कर सकता है, कोई कम कर सकता है, लेकिन करेगा जरूर, ठीक है, this reflected light when received by our eyes enable us to see things, और यह यह reflected light, that source of light नहीं, reflected light अगर हमें आखो तक पढ़तना होता है, तो वो हमें दिखाई देने ल mirrors आ जाते हैं, ठीक है, reflection of light का पूरा concept पढ़ना है, उसके बाद हमें spherical mirror में, concave mirror और convex mirror दोनों को पढ़ना है, ठीक है, यह दोनों को पढ़ना के बाद उसमें image formation होता है, spherical mirror में, वो image formation कैसे होता है, वो पूरा हम लोग इसमें देखेंगी, तो mirror से जो image बनेगा, उसका कुछ formula होता है, ठीक है, यह आप उसका object का distance, image का distance यह आप निकाल सकते हैं, तो वो वाला formula भी हम लोग इसमें देखने वाला है, साथ साथ इसका magnification, कितना उसको magnify कर, जब भी कोई spherical mirror से light reflect करती है, तो उसमें उसको magnify कर देती है, ठीक है, या dimnist कर देती है, तो बढ़ा देगा, तो घटा देगा, तो यह चीज़ होने के कर, वो कितना magnification दे रहा है, तो यह चीज़ भी हम लोग calculation इस वाले चैप्टर ने पूरा जानेंगे, अगले अगले पार्ट में यह संतीर दिना आती जाएगा, उसका बढ़ते हैं, reflection of light, और उसका पढ़ेंगे reflection of light, reflection of light में मतलब क अगर surface से टकड़ाक है, bounce back हो जाती है, ठीक है, किसी surface टकड़ाक है, तो वहाँ पर कौन सा phenomenon चलता है, वो चीज़ हम लोग पढ़ते हैं, और reflection of light में अगर किसी object है, वो transparent object होना चीज़, जैसे कि कोई glass slab, उससे अगर light cross कर जाती है, तो वहाँ पर कौन सा phenomenon लगता है, ठीक है light क्या सा behavior करती है, तो वहाँ पर हम लोग reflection of light वाला topic पढ़ेंगे, उसमें फिर भी आ जाता है, दो lens आ जाता है, इसमें भी spherical lens, जैसे कि reflection of light में mirrors आये थे, उसी तरह से reflection of light में lenses आ जाता है, इसमें भी जाता है, concave lens, convex lens, ठीक है तो यह दोनों भी हमें पढ़ता है, उसके बा cover of lens होता है, यह सारे topic हमें पूरा इस chapter में cover करना है, तो बने रही है मेरे साथ, और अगला next text जो पार्ट आते जाएगा, उसमें एक topic में इसमें पूरा detail से बताती जाता, thank you very much, वीडियो आपको अच्छा लागा तो लाइक से आओ, subscribe पढ़ना भूले, मिलते हैं अगले वी झाल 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 झाल